स्टार्ट करते हैं बच्चों, इस टॉपिक में हमको क्या पढ़ना है, नेचर ऑफ the roots में। तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि आपने क्वाड्रेटिक फॉर्मूला पढ़ा था। अगर आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ओके स्टूडेंट्स याद करिए, अगर आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है a x square plus b x plus c is equal to zero, याद है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट निकालने का जो फॉर्मूला हमने पढ़ा था वो पढ़ा था x is equal to minus of b plus minus root over b square minus four a c divided by two a. अब इसमें बच्चों ये जो b square minus four a c है इसको हम डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। ओके, तो आ जाइए यहाँ पर कुछ नोट्स आपको अपनी कॉपी में लगाने हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आइए, ठीक है। देखिए तो ये जो आपका क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है, देखिए आपका जो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है x is equals to minus of b plus minus root over b square b square minus four a c divided by two a. इसमें ये जो लिखा रहता है स्क्वायर रूट के अंदर, क्या b square minus four a c. Okay students, इसको बोला जाता है डिस्क्रिमिनेंट। कॉपी में नोट लगाएं, इसको हम क्या बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट। ओके स्टूडेंट्स, तो इस डिस्क्रिमिनेंट का ही हमको नेचर देखना होता है कि भाई ये जीरो से बड़ा है या जीरो के इक्वल है या जीरो से छोटा है, यानी कि पॉजिटिव है तो जीरो से बड़ा इसको बोलते हैं, जीरो से ग्रेटर बोलते हैं। अगर ये नेगेटिव है जीरो से लेस बोलते हैं, अगर ये जीरो के इक्वल है तो जीरो के इक्वल बोलते हैं, ठीक। तो इसी का नेचर देख के, इस डिस्क्रिमिनेंट का नेचर देख के कभी कभी किसी किसी बुक में आप पढ़ोगे तो उसको कैपिटल डी से दिखाते हैं, यानी कि कैपिटल डी जो होता है डिस्क्रिमिनेंट होता है, वो होता है आपका b square minus four a c. Okay students, तो ये b square minus four a c का नेचर देखिए। देखिए बच्चों, अगर b square minus four a c greater than zero होगा, याद रखिए, यानी कि b square minus four a c आपको कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट कर लोगे, अगर वो जीरो से बड़ा होगा, ग्रेटर होगा, यानी कि पॉजिटिव होगा, तो कॉपी में नोट लगाएं अपने और याद करें, टू डिस्टिंक्ट रियल roots आएंगे, यानी कि टू रियल roots आएंगे, एक्स की रियल वैल्यूज आएंगी और दोनों ही अलग अलग वैल्यूज होंगी, यानी कि डिस्टिंक्ट वैल्यूज होंगी। ओके, दोनों ही अलग अलग वैल्यूज आपकी होंगी। ओके, जैसे कि मान लीजिए एक एक्स की वैल्यू आ रही है वन बाई टू, तो दूसरी आ रही होगी थ्री बाई टू, ऐसे डिफरेंट वैल्यूज आपकी होंगी। कब? जब आपका b square minus four a c क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, यानी कि पॉजिटिव होगा। उसके बाद नेक्स्ट आप नोट लगाएंगे बच्चों यहां पर कि अगर आपका b square minus four a c less than, यहां पर पहले ये वाला देखिए, थर्ड वाला, अगर आपका b square minus four a c बच्चों लेस देन जीरो आ रहा है, ठीक है ना, यानी कि नेगेटिव आ रहा है, b square minus four a c less than zero आ रहा है, तो आपके नो रियल roots, आपके roots रियल नहीं होंगे, यानी कि roots कैसे होंगे, इमेजिनरी होंगे। और ये वाला केस, इस केस में आप roots निकाल के नहीं दिखाओगे, क्योंकि ये वाला केस हम पढ़ेंगे इलेवेंथ क्लास में, याद रखिएगा कौन सी क्लास में, इलेवेंथ क्लास में, ठीक है। अब आ जाइए सेकंड वाले पे, अगर आपका b square minus four a c is equal to zero हो गया तो उस टाइम आपके जो roots होंगे, यानी कि जो एक्स की वैल्यूज होंगी वो रियल तो होंगी और इक्वल भी होंगी, यानी कि सेम roots आ जाएंगे। जैसे कि मान लो एक एक्स की वैल्यू आ रही है वन अपॉइंट टू, तो दूसरी भी कितनी आ जाएगी, वन अपॉइंट टू। याद हो गया? पहले आप फटाफट याद कर लीजिए बच्चों, याद कर लीजिए कि टू डिस्टिंक्ट रियल roots होंगे कब, जब b square minus four a c दो अलग अलग रियल roots आएंगे। ओके, जब b square minus four a c आपका पॉजिटिव होगा, यानी कि ग्रेटर देन जीरो होगा, तो दोनों roots इक्वल होंगे जब b square minus four a c equal to zero होगा, और दोनों roots आपके इमेजिनरी होंगे, यानी कि रियल नहीं होंगे जब आपका b square minus four a c less than क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इन तीनों चीजों को आप नोट कर लीजिए, लर्न कर लीजिए। अब इसमें एक और नोट आपको लगाना है, वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए अगर आपकी सेकंड वाला केस आ रहा हो बच्चों, ठीक, कौन सा केस आ रहा हो आपका, सेकंड वाला केस, ध्यान से चेक करिए, ये x is equals to minus of b plus minus root over b square minus four a c, ध्यान सुनो, अगर बच्चों ये वाला केस आ रहा हो आपका सेकंड वाला, ठीक, ध्यान से चेक करो, देखो अगर टू इक्वल roots वाला केस आ रहा हो, यानी कि b square minus four a c अगर आपका जीरो आ जा रहा हो, तो यहां पर आप x की वैल्यू को डायरेक्ट निकालेंगे। कॉपी में नोट लगाइए, अगर टू रियल मतलब आपका b square minus four a c zero आ गया तो आप ना x की वैल्यू को डायरेक्ट निकाला करोगे, दोनों x की वैल्यू कितनी हो जाएंगी, यहां से आप देख लीजिए, b square minus four a c की जगह जीरो रखोगे तो x बराबर कितना आ जाएगा, माइनस बी और plus minus root over b square minus four a c कितना है, जीरो है, divided by two a. So यहां से क्या आ जाएगा, x is equals to minus b, है ना। अब ध्यान दो, प्लस माइनस जीरो का स्क्वायर रूट जीरो होता है तो इसके आगे आ जाएगा plus minus zero divided by two a. तो बच्चों यहां से माइनस बी में प्लस जीरो करो, ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, ध्यान से, वेरी इंपॉर्टेंट, माइनस बी में प्लस जीरो करो तब भी माइनस बी आएगा, यानी कि जो एक्स की फर्स्ट वैल्यू आएगी वो आएगी minus b by two a, और माइनस बी में अगर आप माइनस जीरो करोगे तब भी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus b by two a. सीधी सी बात है बच्चों, माइनस बी के साथ में प्लस माइनस जीरो का तो कोई मतलब ही नहीं है ना जीरो का, इसलिए minus b by two a और minus b by two a, यानी कि जो एक्स की फर्स्ट वैल्यू आएगी वो भी minus b by two a और एक्स की जो दूसरी वैल्यू आएगी वो भी minus b by two a आ जाएगी। इसलिए बोलते हैं कि रूट सिस्टम कैसे होंगे, इक्वल होंगे, दोनों एक्स की वैल्यू इक्वल होंगी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट बात सुनो, अगर b square minus four a c zero आ गया तो डायरेक्ट आपको एक्स की वैल्यू निकाल देनी है। कैसे, एक्स बराबर minus b by two a से, वही फर्स्ट रूट होगा वही आपका सेकंड रूट होगा। अभी क्वेश्चन करके दिखाएंगे तो आपको बच्चों क्लियर होगा, ठीक है।